ऑल राइट फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैं बात करना चाहूँगा Ethereum के बारे में। तो आप लोगों ने सुना होगा यार Ethereum है, Ethereum पे पैसा लगा दो, Ethereum ऊपर जा रहा है, Ethereum नीचे जा रहा है। तो Ethereum क्या है? बहुत सिंपल सी बात है। Bitcoin क्या है? Bitcoin is not a coin, Bitcoin is a blockchain, and when a new block is added to that chain, miners get reward in terms of Bitcoin. तो Bitcoin is a reward. तो Ethereum is also, Ethereum is not a reward, Ethereum is a blockchain. But जब क्या होता है कि जब चीज़ें हमारी, हमको माइनिंग करके जब हमको रिवॉर्ड मिलता है, तब हमको Ethereum भी, Ethereum वाले ब्लॉकचेन वाले भी हमको क्या देते हैं, रिवॉर्ड देते हैं। वो देते हैं ईथर कॉइन के टर्म्स में, ठीक है। तो this course is not about trading coin ये वगैरह वगैरह, ये हम पार्ट करेंगे ब्लॉकचेन वाले के बारे में, ठीक है। अब जैसे कि डेटा होता है, हम यहाँ पे ब्लॉकचेन है, तो हैश, प्रीवियस हैश, डेटा और प्रूफ ऑफ वर्क। तो Ethereum में जैसे हमने Bitcoin में देखा था कि ट्रांजैक्शंस के तौर पे एज अ डेटा होता है, तो Ethereum में किस चीज़ का डेटा होता है अगर हम ध्यान से सोचें तो लोगों ने सोचा डेटा ही तो डालना है तो कुछ भी डाल सकते हैं। तो लोगों ने सोचा कि यार ट्रांजैक्शन जा रही है बहुत बढ़िया, फाइल जा सकती है बहुत बढ़िया, क्या हम कोड डाल सकते हैं? कोड क्या? कोड, हाँ कोड, कोड मतलब या सी प्लस प्लस का, पाइथन का ये वाला कोड डाल सकते हैं? हाँ डाल सकते हैं भाई, बिल्कुल डाल सकते हैं, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट लेके Ethereum का जन्म होता है। Ethereum वाले ने बोला कि तुम लोग ट्रांजैक्शन डालोगे, फाइल डालोगे, मैं कोडिंग वाले बंदों को बोलूँगा अपना कोड अपनी ब्लॉकचेन में डाल सकते हो। तो this course is all about Ethereum, ठीक है। ये कोर्स Ethereum के ऊपर है, पूरा का पूरा कोर्स, यानी कि Ethereum डेवलपमेंट। अब कोई बोले Ethereum डेवलपमेंट करता हूँ, इसका मतलब ये है कि Ethereum ब्लॉकचेन को बनाता नहीं है वो, Ethereum ब्लॉकचेन के ऊपर जो, जो डेटा वाला सेक्शन होता है उसमें वो कोड डालता है, बस इतनी सी बात होती है, ठीक है। तो वो कोड जो होता है उसको स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं। तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, ठीक है, Smart Contracts होते क्या हैं मैं आपको बताता हूँ, आप इस चीज़ को ध्यान समझो। मान लो एलिस है और बॉब है। एलिस बॉब बोलता है कि भाई अगर मैं आपको, एलिस बोलती है बॉब से कि अगर मैं तुमको दस रुपये दूंगी तो बॉब तुम मेरे को चॉकलेट देना, ठीक है, या अगर मैं तुमको एक नोटबुक दूंगी तो तुम मुझे उसके बदले एक पेन देना। उनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है। बट होता क्या है कि एलिस गई, एलिस ने बोला लो भाई दस रुपये चॉकलेट दो, तो बॉब ने बोला भाई चॉकलेट तो नहीं है यार, दस टॉफ़ियाँ ले लो। एलिस बोली कि ये क्या बात हुई, दस रुपये वापस करो। बोला भाई, बॉब ने बोला अब तो ट्रांजैक्शन हो गई, अब तो गूगल पे पे आपने पेमेंट कर दी, अब नहीं करता मैं, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट जो बनाया था उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट ख़राब हो गया। बट स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में बेसिकली हम कोड डाल देते हैं कि if Alice dot money is equal to is equal to ten, अगर एलिस ने दस रुपये दिया, देन बॉब प्लीज़ गिव इतना अमाउंट ऑफ चॉकलेट्स, ठीक है। या ये सारी चीज़ें आप क्या ट्रांजैक्शन के टर्म्स में भी रख सकते हो कि मान लो कि इफ़ एलिस, मान लो एलिस क्या करती है कि एलिस सेब लेके आती है कश्मीर से, है ना, तो एलिस और कश्मीर से सेब लेके आती है और सारे के सारे सेब क्या होते हैं, फ्रिज में रख के लाती है वो। तो अगर 20 डिग्री के ऊपर हो गए, ठीक है, तब बॉब पेमेंट नहीं करेगा, वरना पेमेंट करेगा, ठीक है। तो इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइन कैसे होगा, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा। साइन ऐसे होगा कि वो बोल देगा बॉब कि भाई एलिस भाई, if your temperature is greater than equal to twenty then payment is equal to zero, else payment is equal to सौ रुपये या जो दो सौ रुपये जितना भी पेमेंट है। तो मतलब कि हम क्या कर देते हैं, अपने पैसे ना स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में डाल देते हैं अपने। तो मान लो बॉब को पेमेंट करनी है, तो बॉब पहले ना चेक करेगा कि भाई कितना टेम्परेचर है, और चेक करने के तरीके भी आईओटी से होते हैं, आईओटी इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो क्या होगा बेसिकली, जब वो आ रही होगी, जब वो रास्ते में होगी, तब उसके डिवाइस, उसके अंदर डिवाइस लगा होगा जिसको बोलते हैं आईओटी। आईओटी टेम्परेचर नापता रहेगा, नापता रहेगा और ब्लॉकचेन में अपडेट करता रहेगा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में। अब बॉब ने अपने सौ रुपये डाल रखे हैं तो सौ रुपये भी वहीं पड़े रहेंगे, पड़े रहेंगे। बट मान लो कि क्या हुआ, जैसे ही वो पहुंची, एलिस पहुंची और एलिस ने बोला लो भाई सेब ले लो, तो बॉब ने बोला भाई ठीक है, पैसे तो मैं दूंगा नहीं क्योंकि पैसे मैंने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में डाल रखे हैं, अगर कॉन्ट्रैक्ट सही चलता है तो पैसे अपने आप ट्रांजैक्ट हो जाएंगे, गलत चलता है तो पैसे मेरे पास वापस आ जाएंगे, ठीक है। एलिस बोलते ठीक है भाई, मेरा टेम्परेचर तो मेंटेन था, तो मेंटेन था। जैसे डिलीवरी हुई, जैसे ही डिलीवरी हुई आईओटी को पता चल गया डिलीवरी हो चुकी है, बॉब की पेमेंट कट गई, एलिस भी चली गई घर, बॉब भी चला गया घर, ठीक है। क्योंकि इनके बीच में क्या हो सकता है, मान लो कि एलिस ने, एलिस आई, एलिस ने बोला ठीक है भाई मैं, मेरे को, मैंने तुमको सेब दे दी, पैसे दो। हो सकता है बॉब पैसे ही ना दे, या सौ रुपये की जगह वो बोले कि भाई नाइन्टी फाइव में करो यार, डन करो यार प्लीज़ नाइन्टी फाइव में, है ना। तो ये भी हो सकता है। या ये हो सकता है कि मान लो कि बॉब ने बोला कि सौ, सौ रुपये दे रहा हूँ सेब दो, तो एलिस ने बोला यार सेब तो दे दूँगी बट तीस डिग्री के हो चुके हैं सेब, तीस डिग्री टेम्परेचर पे। वो बोलेगा यार ख़राब होगा मत दो मत दो, बट एलिस बोली बहुत दूर से लाएंगे, लेना पड़ेगा लेना पड़ेगा, तो उसको लेना पड़ेगा। तो बेसिकली क्या होता है कि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से एक ट्रस्ट बिल्ड होता है कि एलिस को अपना काम ढंग से करना है, बॉब को काम भी अपना ढंग से करना है, ठीक है। Ethereum वाले यही कॉन्सेप्ट लेकर आए, उन्होंने बोला कि हम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की डेवलपमेंट करवाएंगे और उन स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को हम डाल देंगे अपने Ethereum की ब्लॉकचेन में, और Ethereum को हम और डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं और चीज़ों से, ताकि क्या हो कि कोई ट्रांजैक्शन हो या कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो, तो ज़्यादा ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए आप चीज़ों को ऐसा कर सकते हो, ठीक है। तो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, यही कॉन्ट्रैक्ट कोड के फॉर्म में लिखा जाता है। तो अभी मैं चिल्ला रहा था ना बहुत देर पहले कि Ethereum एक ऐसी ब्लॉकचेन है जिसमें कोड लिखते हैं, कोड लिखते हैं। तो Ethereum एक ऐसी ब्लॉकचेन है जिसमें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखते हैं। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखने की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उसको बोलते हैं सॉलिडिटी, ठीक है। तो अगर मैं आपको फिर से रैप अप करूँ तो Ethereum blockchain is a blockchain which contains which contains smart contract, and smart contracts are written in a programming language which is called Solidity, ठीक है। तो सॉलिडिटी क्या होती है कि हमको सीखनी पड़ती है। तो जैसे ही जैसा आपको पता है Bitcoin वगैरह होता है, Bitcoin में ट्रांजैक्शन होती है, तो Ethereum में हमारी सिंपली क्या होती है, कोड रन हो रहे होते हैं। और कोड कौन से, Smart Contracts के। लिखते कैसे हैं, Ethereum की एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसका नाम है सॉलिडिटी, ठीक है। तो अगर आपको सी या जावास्क्रिप्ट या पाइथन आती है तो आप सीख सकते हो इस चीज़ों को, बहुत ही आराम से सीख सकते हो, ठीक है। और ये सारी भी डिस्ट्रीब्यूटेड होती है, जैसे Ethereum की मैंने Bitcoin की बात करी थी, ब्लॉकचेन में डिस्ट्रीब्यूशन होता है, डेटाबेस होता है, तो ये भी सेम ही है, ठीक है। बहुत कुछ इसमें डिफरेंस है नहीं, सब कुछ सेम है यहाँ पे। तो यही है Ethereum. Solidity is design to compile code for Ethereum virtual machine, ठीक है। कुछ कुछ टर्म्स आपको समझ में नहीं आएंगे, वो कोडिंग के दौरान हम लोग सीखेंगे, ठीक है। तो ये है फाउंडर हमारे Ethereum के। और मैं आपको बताऊं, जब इन्होंने फाउंड किया था तो ये सिर्फ उन्नीस साल के थे, विटालिक ब्यूट्रिन। तो विटालिक ब्यूट्रिन जो थे उन्होंने बोला यार Bitcoin वाले ट्रांजैक्शन डाल रहे हैं, क्यों ना मैं कोड डालूँ, ठीक है। Such a great personality, such a mind, है ना, सैल्यूट टू this person, क्या सोच गए लोग, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope Ethereum आपको समझ में आया होगा। अब कोई आपसे बोले ना कि Ethereum में पैसा डाल रहा हूँ, तो उसको बोलना बैठ नाश्ता कर मेरे साथ और मैं तुमको समझाता हूँ या समझाती हूँ असलियत में Ethereum है क्या भला, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।